कड़कड़ाती ठंड में आज मेरा मन किया सूप पीने का तो हम निकल गए सूप पीने। ये देखो हमारे यहाँ थोड़े थोड़े डिस्टेंस पर प्रधानमंत्री स्वनिधि बाज़ार के बोर्ड्स लगे हैं जो स्ट्रीट वेंडर्स के लिए हैं। आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपके यहाँ भी ये है या नहीं है। इतनी ठंड में बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है, पर कार में हम खूब एंजॉय करके जा रहे हैं। ये मेरे शहर का घंटाघर चौक है जो यहाँ का मेन एरिया है और यहीं पर हमारे हनुमान जी का मंदिर भी है और हम निकल पड़े अपनी राह पर। फिर आया हमारा डेस्टिनेशन पॉइंट सैनी सूप। के यहाँ का सूप बहुत फ़ेमस है। ऐसी ठंड में तो बहुत सूदिंग लगता है। ये देखो सूप, जो बहुत टेस्टी दिखने के साथ साथ पीने में भी बहुत टेस्टी लगता है। एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी है और ये बहुत गर्म था और इस सूप का टेस्ट बहुत टेंगी होता है। इसमें मीठा बिल्कुल भी नहीं होता है और इसमें जो अरोमा आता है वो बहुत ज़्यादा स्पाइसेस का आता है। सूप जो हम पीते हैं उसमें थोड़ा मीठा तो होता ही है, पर इसमें बिल्कुल भी मीठा नहीं होता है। सूप पीने के बाद हम गए अपने सेकंड डेस्टिनेशन पॉइंट पर, क्योंकि मेरे हस्बैंड को पीनी थी गरम गरम कॉफ़ी। एक्चुअली हम दोनों की चॉइसेस बहुत डिफरेंट है। मुझे बहुत तीखा और खट्टा पसंद है और मेरे हस्बैंड को स्वीट और स्टेबल पसंद है। तो कॉफ़ी हमारी आ गई थी और देखो कितने अच्छे से भैया ने प्रेजेंटेशन की है और कितनी सुंदर लग रही है। मेरा मन किया इसको पीने का और जैसे ही मैंने इसको टेस्ट किया, मेरी जीभ जल गई क्योंकि कॉफ़ी बहुत ज़्यादा गर्म थी। खैर, कोई बात नहीं, एक या दो दिन में ये ठीक हो ही जाएगी।